नमस्कार दोस्तों, आपको एक विशेष सूचना देना चाहता हूँ। बुध की वक्र स्थिति गोचर में हो चुकी है, बुध वक्री हो चुके हैं, जिस कारण से आपके लव अफेयर्स में, दाम्पत्य जीवन में काफ़ी बदलाव आने का योग बन रहा है। क्योंकि बुध वाणी का कारक है। अगर आपका लव अफेयर पहले से टूट चुका है और आप अपने love life को वापस में वो पाना चाहते हो x love को, तो वापसी होने के योग बन रहे हैं। क्योंकि वक्री स्थिति मतलब उल्टा घूम जाना, तो आपकी स्थिति वापस बन सकती है कि आपके पीछे वाला जो पास्ट लव अफेयर है वो वापस से जुड़ जाए, या आपकी पत्नी आपको छोड़कर चली गई है तो वापस घर आने के योग बन रहे हैं। वहीं आपका अगर love life में बहुत अच्छा चल रहा है तो आपके love life में वाणी पर आपको कंट्रोल रखना चाहिए। वाणी पर कंट्रोल रखोगे तो आपकी love life ठीक रहेगी, नहीं तो love life में breakup के योग भी बन सकते हैं। जिनके breakup हो चुके हैं उनके वापस बन सकते हैं, और जिनके breakup नहीं हुए हैं, love life बहुत अच्छी चल रही है, वक्र स्थिति के कारण वाणी पर कंट्रोल रखिए, नहीं तो love life में breakup लग सकता है। दाम्पत्य जीवन में पत्नी आपके घर छोड़ जा, घर को छोड़कर जा सकती है। वाणी पर कंट्रोल रखें, गुस्सा ना करें। अगर आप गुस्सा करते हो तो वाणी पर संयम रखें। अगर आपने उल्टा पुल्टा कहीं बोल दिया तो आपकी बनी बनाए काम बिगड़ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में कटुता आ सकती है, love life में भी दिक्कत समस्या आ सकती है। उपाय क्या करें? अगर आपको उपाय करना है love life और अपने दाम्पत्य जीवन को बचाने के लिए तो गणेश जी को दुर्वा चढ़ाएं, ओम बुम बुद्धाय नमः का जाप करें, ओम बुम बुद्धाय नमः का जाप करें और गणेश जी को दुर्वा चढ़ाएं। हो सके तो गाय को हरा चारा खिलाएं। तीन चीज करने से बुध की स्थिति अच्छी होगी और बुध आपके जीवन में कोई छेड़छाड़ नहीं करेगा। नहीं तो गोचरीय स्थिति आप बाद में भटकोगे कि एक हम हमारा love life में breakup हो गया, हमें किसी से पूछना चाहिए, हमें ये पूछना चाहिए। इससे पहले ही मैं आपको बता देता हूँ, इसलिए आप सतर्क हो जाएं और आप अपने बुध के उपाय जरूर करिए। धन्यवाद दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। जय माता दी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।